Guys welcome back to our YouTube channel engineer mind. तो आज के लेक्चर हम लोग डिस्कस करेंगे कि curve जो होता है वो कितना टाइप्स का होता है। Different types of curve इस लेक्चर में पूरा डिटेल्स में हम लोग डिस्कस करेंगे एंड देखेंगे कि कौन सा curve कहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है, किस कंडीशन में प्रोवाइड किया जाता है और curve का स्ट्रक्चर कैसा होता है कि किस टाइप से curve हम कहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं, उसके लिए क्या प्रोविज़न है। तो इस लेक्चर में पूरा डिटेल्स में डिस्कस करेंगे Different types of curve. तो curve क्या होता है मैंने लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। तो और curve को क्यों प्रोवाइड करते हैं, curve क्यों प्रोवाइड किया जाता है, उसके बारे में भी हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर दिया है। तो एक बार फिर से बताते हैं कि curve क्या होता है। जब दो स्ट्रेट लाइन, दो स्ट्रेट लाइन कोड के साथ, आर्क के साथ कनेक्ट होता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, curve बोलते हैं। सपोज ये दो लाइन है, एक इधर है एक इधर है, और इसको आर्क के साथ कनेक्ट करते हैं तो ये हमारा curve हो गया, ये जो है ये curve हो जाएगा। तो इसको हम लोग curve बोलते हैं। मीन्स दो स्ट्रेट लाइन के बीच जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है उसको हम लोग curve बोलते हैं। और ये क्यों प्रोवाइड किया जाता है, prevent the accident and movement, easy movement for the vehicles. Easy movement के लिए, व्हीकल्स के इजी मूवमेंट के लिए हम लोग curve provide करते हैं और एक्सीडेंट को प्रिवेंट करने के लिए। अगर हम लोग curve provide नहीं करेंगे तो यहाँ से सपोज एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, तो ये स्ट्रेट लाइन है, ये भी स्ट्रेट लाइन है, और कोई व्हीकल्स इधर से आ रही है और इसको इधर जाना है, तो इस कंडीशन में क्या होगा, इधर से जो व्हीकल्स जा रही है, इधर से जो व्हीकल्स है, तो ये दोनों में कोलाइड हो जाएगा, टक्कर हो जाएगा और एक्सीडेंट के चांसेस बढ़ जाएगी। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ से curve provide कर देते हैं ताकि यहाँ इधर से जो भी व्हीकल्स आ रही है और इधर से जो भी व्हीकल्स आ रही है तो दोनों को एक दूसरे, एक दूसरे को ही देख सके। हर इधर से जो आ रही है इसको भी, इधर से जो आ रही है व्हीकल्स वो भी एक दूसरे को आसानी से देख सके, ताकि जो सिचुएशंस है वो पहले ही कंट्रोल कर लिया जाए। तो इस कंडीशन में हम लोग curve provide करते हैं। तो यहाँ पर इस लेक्चर हम लोग डिस्कस करेंगे डिटेल्स में कि curves कितना टाइप्स का होता है। तो मेनली curves जो है दो टाइप्स का होता है, एक horizontal curve होता है, दूसरा vertical curve होता है। तो horizontal curve क्या होता है, जब horizontal प्लेन में कोई भी curve हम लोग प्रोवाइड करते हैं तो उसको horizontal curve बोलते हैं। अब vertical curve क्या होता है कि जब curve को हम लोग ग्रेडियंट के फॉर्म में प्रोवाइड करते हैं, स्लोप जैसे स्लोप है तो उस कंडीशन में अगर हम लोग प्रोवाइड करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, vertical curve बोलते हैं। तो जब ग्रेडियंट के टर्म में हम लोग प्रोवाइड करते हैं तो उसको vertical curve, और horizontal प्लेन में जो हम लोग प्रोवाइड करते हैं curve तो उसको horizontal curve बोलते हैं। तो horizontal curve and vertical curve का भी डिफरेंट टाइप्स हैं। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे कि Horizontal curve का कितना टाइप्स होता है। तो Horizontal curve का मेनली पांच टाइप होता है, simple circular curve, compound curve, reverse curve, transition curve, Lemniscate curve. अब vertical curve जो होता है इसका दो टाइप्स होता है, एक Summit curve होता है और दूसरा जो है वो Sag curve होता है। तो डिफरेंट डिफरेंट curve के बारे में भी इस लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग Horizontal curve के डिफरेंट टाइप्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो Simple circular curve होता है, Compound curve होता है, reverse curve, transition curve and Lemniscate curve होता है Horizontal curve का टाइप्स। अब vertical curve जो है उसका दो टाइप्स होता है, एक Summit curve होता है, दूसरा Sag curve होता है। तो नेक्स्ट जो है वो हम लोग देखते हैं कि Simple circular curve क्या होता है, Compound curve क्या होता है, Reverse curve क्या होता है, Transition curve क्या होता है, Lemniscate curve क्या होता है, Summit curve क्या होता है, Sag curve क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग डिफिनेशन एंड लैंग्वेज में देखते हैं कि Horizontal curve क्या होता है। अब तक हम लोग यही जान रहे थे कि जो Horizontal प्लेन में जो curve provide करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Horizontal curve. अब vertical प्लेन में जो प्रोवाइड करते हैं as in the form of gradient तो उसको हम लोग vertical curve बोलते हैं। तो चलिए देखते हैं कि Horizontal curve क्या होता है। When the curve is provided in the horizontal plane it is known as horizontal curve. A horizontal curve provide provides a transition between two tangent strip of roadway allowing a vehicle to negotiate a turn at a gradual rate rather than a sharp cut. Minimum length जो होता है Horizontal curve का वो 150 मीटर होता है। तो Horizontal curve हम लोग प्रोवाइड करते हैं कि इजी मूवमेंट हो व्हीकल्स का, उस कंडीशन में हम लोग Horizontal curve provide करते हैं। Vertical curve क्या होता है अब वो देखते हैं हम लोग। When two different gradients meet at a point along a road surface, जब दो डिफरेंट ग्रेडियंट्स मीट करता है किसी एक पॉइंट पे रोड सरफेस पे, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, vertical curve बोलते हैं। They form a sharp point at the apex unless this apex point along a road surface is round off to form a smooth curve. No vehicle can move along that portion of the road. कोई भी vehicles along this portion move नहीं कर सकता है। So for the smooth and safe running of vehicles the meeting point of the gradient is round off to form a smooth curve in a vertical plane which is known as vertical curve. तो कोई भी व्हीकल्स जब round off to form a smooth curve होता है तो कोई भी व्हीकल्स वहाँ से मूव नहीं कर सकता अलोंग that पोर्शन। तो इस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, vertical curve provide करते हैं।
तो नेक्स्ट देखते हैं अब डिफरेंट टाइप्स जो curve है, तो Types of horizontal curve के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो horizontal curve का पांच टाइप होता है, simple circular curve, reverse curve, transition curve, Lemniscate curve. तो इसके बारे में डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले जो डिस्कस करेंगे तो वो Simple circular curve है। Horizontal curve का पहला टाइप जो है वो Simple circular curve है। तो Simple circular curve क्या होता है, when a curve consist of a single arc. तो ये जो आर्क है तो ये सिंगल आर्क है, ये T one and T two. T one क्या है, tangent of A B and T two क्या है, टेंजेंट ऑफ बी सी। तो T one and T two जो है वो टेंजेंट लेंथ है, आर क्या है, Radius of curve है, फाई क्या है, डिफ्लेक्शन एंगल है। तो क्या कहता है कि simple circular curve, when a curve consist of a single arc with a constant radius connecting the two tangent, it is said to be a circular curve. जब दो लाइन सिंगल आर्क से कनेक्ट होता है तो दो टेंजेंट लाइन और उसमें रेडियस जो है वो कांस्टेंट रहता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Simple circular curve बोलते हैं। तो T one and T two जो है ये टेंजेंट लेंथ है एंड फाई जो है ये डिफ्लेक्शन एंगल है, आर जो है Radius of curve है। तो आगे देखते हैं हम लोग कि Horizontal curve का दूसरा टाइप्स क्या है, Compound curve. सेकंड टाइप्स जो है वो Compound curve है। तो Compound curve क्या होता है, when a curve consist of two or more arcs with different radii. तो जब दो या दो से ज़्यादा आर्क से कनेक्ट होता है कोई भी लाइन, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, विथ डिफरेंट रेडियस, जिसका रेडियस जो है वो डिफरेंट डिफरेंट होता है। It is called a compound curve. Such a curve lies on the same side of a common tangent and the centres of the different arc lie on the same side of their respective tangents. तो जब डिफरेंट डिफरेंट रेडियस होता है, रेडियस जो है डिफरेंट होता है और जो curve होता है दो टू और मोर आर्क से कनेक्ट रहता है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Compound curve. कंपाउंड मीन्स मिला हुआ। तो यहाँ पर जो है तो ये फाई वन जो है ये डिफ्लेक्शन एंगल फॉर किसके लिए, ए बी के लिए है। फाई टू जो है वो deflection angle for C D के लिए है। आर वन जो है रेडियस है एंड are to जो है वो भी रेडियस है। ओ वन जो है वो centre for A B tangent के लिए है एंड ये tangent one, tangent two and tangent three जो कि कॉमन टेंजेंट है। बी सी जो है ये कॉमन टेंजेंट है। तो आपको समझ में आया कि Compound curve क्या होता है। जब दो या दो से अधिक आर्क कनेक्ट होता है किसी भी लाइन में तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Compound curve बोलते हैं। तो नेक्स्ट है reverse curve. A reverse curve consist of two arcs bending in opposite directions. Their centers lie on opposite sides of the curve. Their radii may be either equal or different and they have one common tangent. तो Reverse curve क्या होता है कि जब दो या दो से अधिक two arcs bending in opposite direction, जब दो आर्क्स बेंड करता है अपोजिट डायरेक्शन में और इसका सेंटर जो होता है वो opposite sides of the curve होता है और इसका रेडियस जो होता है वो डिफरेंट भी हो सकता है या फिर इक्वल भी हो सकता है। तो इसको हम लोग Reverse curve बोलते हैं। फिगर में डिनोट किया गया है। टी वन जो है ये टेंजेंट ऑफ ए बी है, टी टू जो है ये कॉमन टेंजेंट है एंड टी थ्री जो है ये tangent for C D line. Five one five two and five one five two जो है ये डिफ्लेक्शन एंगल है and R one R two जो है ये Radius of curve है। तो आपको समझ में आ गया कि Reverse curve क्या होता है। नेक्स्ट देखते हैं अब हम लोग Transition curve. Transition curve बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको कि हम लोग जनरली प्रोवाइड करते हैं। A curve of variable radius is known as transition curve. It is also called a spiral curve और adjustment curve. In railway such a curve is provided on both sides of a circular curve to minimize superelevation. और Transition curve क्या होता है कि जो वेरिएबल रेडियस होता है curve का, जब वेरिएबल रेडियस हमेशा हर एक पॉइंट पे वेरी करता है तो उसको Transition curve बोलते हैं। सपोज ये जो पॉइंट फिगर में दिखाया गया है ए बी लाइन है एंड बी सी लाइन है और यहाँ से रेडियस ऐसे, तो अगर इस पॉइंट से रेडियस मेजर करेंगे तो यहाँ पर पाँच सेंटीमीटर होगा, ये पाँच मीटर अगर हम लोग ले रहे हैं तो यहाँ से करेंगे तो ये आठ मीटर होगा, यहाँ से करेंगे तो ये तीन मीटर होगा। तो यहाँ पर रेडियस जो है हर एक पॉइंट पे वेरी कर रहा है, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, Transition curve बोलेंगे। तो a curve of variable radius is known as transition curve. It is also called a spiral curve और adjustment curve. In railway such a curve is provided on both sides. Railway में दोनों तरफ जो है Transition curve ही प्रोवाइड किया जाता है of a circular curve to minimize superelevation. तो Superelevation को मिनिमाइज करने के लिए Transition curve provide किया जाता है। तो Superelevation क्या है वो हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस कर दिया है, तो आप आसानी से जा कर के देख सकते हो। फिर भी एक बार हम डिस्कस कर देते हैं कि जब कोई भी व्हीकल्स या बॉडी मूव करता है सर्कुलर पाथ से, स्ट्रेट लाइन से, स्ट्रेट पाथ से सर्कुलर पाथ में एट रैंडम, तो क्या होता है कि वो बाहर की तरफ जाने लगता है। तो उसको कंट्रोल करने के लिए क्या करते हैं, काउंटर बैलेंस करने के लिए इनर एज के कंपैरिजन में आउटर एज को थोड़ा रेस्ट कर देते, उठा देते हैं। तो वो क्या है, Superelevation. तो जिस हाइट से उसको हम लोग एबव रेफरेंस, इनर एज के रेफरेंस में जो आउटर एज को थोड़ा ऊंचा करते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Superelevation. Excessive superelevation में cause wear and tear of the rail section. तो एक्सेसिव Superelevation जब हो जाता है तो wear and tear of the rail section and discomfort to passengers. तो ये क्या होता है, डिस्कम्फर्ट फॉर पैसेंजर होने लगता है, तो हम लोग उस कंडीशन में Transition curve provide करते हैं। तो नेक्स्ट है हमारा Lemniscate curve. Lemniscate curve क्या होता है? A lemniscate curve is similar to transition curve. Transition curve के सिमिलर होता है lemniscate curve and is generally adapted in city roads where the deflection angle is large. जहाँ पर डिफ्लेक्शन एंगल बहुत ज़्यादा होता है और जब ज़्यादा होता है तो वहाँ पर भीड़ जो है ज़्यादा लगता है जहाँ पर, तो उस कंडीशन में हम लोग Lemniscate curve provide करते हैं। और ये जो है जनरली सिटी रोड के लिए अडॉप्ट किया जाता है। तो कंडीशन क्या है कि सपोज एक रोड इधर से आ रहा है, दूसरा रोड इधर से जा रहा है एंड थर्ड रोड जो है इधर से, तो यहाँ पर दो लेन है, यहाँ पर दो लेन है, एक इधर से आने वाला व्हीकल्स इधर चला गया एंड इधर से भी आने वाला व्हीकल्स इधर, इधर टू लेन है, इधर से भी टू लेन है। तो यहाँ पर आकर के इस कंडीशन में इसको यहाँ से और इधर से भी एक रोड है, इधर से भी एक रोड है, तो सारा का भीड़ जो है क्राउड आकर के सारा व्हीकल्स का इस जगह जमा होता है। तो इस कंडीशन में क्या होता है कि इधर से आने वाला एंड इधर से आने वाला वो जल्दी निकलना चाहता है। तो जल्दी निकलने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि इस कं और यहाँ से आने वाला क्या होता है कि जो इधर से आ रहा है वो इधर से जल्दी निकल जाएगा, तो ये वाला डिस्टेंस इसको यहाँ से कवर करने में टाइम लगेगा। तो यहाँ पर जो आ गया है तो वो जल्दी से इधर निकल के आ जाएगा, तब तक में ये यहाँ पहुँच जाएगा। और ये जो है इधर जाने के लिए जो सोच रहा है तो ये यहाँ पर है इस पॉइंट पे और ये भी इस पॉइंट पे है, तो इसके यहाँ आते आते तब तक में ये आगे बढ़ जाएगा और इधर से जो आ रहा है तो इसके लिए ये शॉर्टेस्ट डिस्टेंस है, तो ये आसानी से इधर निकल जाएगा और यहाँ पर एक्सीडेंट होने का चांसेस कम हो जाएगा। तो इस कंडीशन में हम लोग Lemniscate curve provide करते हैं। तो ये जो स्ट्रक्चर है फिगर, तो ये Lemniscate curve है। तो ये जो है ये क्राउड पॉइंट है और ये मेजर एक्सिस है, ये पोलर रेज यहाँ से होकर, या अल्फा जो है ये एंगल है, पोलर डिफ्लेक्शन एंगल, फाई जो है वो deflection radius of curvature at the point वो आर है। तो लेंथ ऑफ curve जब हम लोग निकालते हैं तो उसका फॉर्मूला है one point three one one five K. K जो है वो K is equal to three R root under sine two phi होता है। तो Radius of curve निकालने के लिए हम लोग rho by three sine two alpha formula use करते हैं। तो इसका हम लोग न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करेंगे। तो सबको डिनोट किया गया है कि रो क्या है, polar radius, polar ray of any point, R is equal to radius of curvature at the point, alpha is equal to polar deflection angle. तो ये सब हम लोग न्यूमेरिकल इस, ये, इस फॉर्मूला पे नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो horizontal curve का इतना ही टाइप होता है। अब आगे देखते हैं हम लोग Types of vertical curve. तो vertical curve जो है वो दो टाइप से होता है, एक Summit curves होता है, दूसरा Sag curves होता है। तो Summit curves किसको बोलते हैं हम लोग, वो सबसे पहले डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। When a up grade is followed by a down grade, up grade जब डाउन ग्रेड को फॉलो करता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Summit curve. या फिर a down grade is followed by another down grade, तो या फिर डाउन ग्रेड जो है वो फॉलो करता है अनदर डाउन ग्रेड को, तो उस कंडीशन में हम लोग Summit curve, उसको हम लोग Summit curve बोलते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कि ये वाला जो ग्रेड है इसको पॉजिटिव, ये वाला जो ग्रेड है इसको निगेटिव हम लोग प्रोवाइड करते हैं। और इस कंडीशन में क्या करते हैं, यहाँ पर Summit curve में दो कंडीशन है, एक when an upgrade is followed by a down grade and a down grade is followed by another down grade. तो यहाँ पर दोनों ग्रेड जो है वो निगेटिव हम लोग प्रोवाइड करते हैं Summit curve में। एक कंडीशन में एक पॉजिटिव एक निगेटिव ग्रेड एंड दूसरा कंडीशन में एक दोनों निगेटिव। तो आगे देखते हैं हम लोग Sag curve क्या होता है। When a down grade is followed by an upgrade and an upgrade is followed by another upgrade is known as sag curves. तो यहाँ इस कंडीशन में क्या करते हैं हम लोग, एक तो Sag curves जो हम लोग प्रोवाइड करते हैं, तो ये जब टनल्स का डिज़ाइन होता है इस टाइप से, तो रोड का जो हम लोग ये करते हैं तो बीच में थोड़ा सा गड्ढा करते हैं और दोनों साइड ऊंचा, ताकि रन ऑफ जो है वो इजी वे में हो सके। और ये Summit curves जो प्रोवाइड करते हैं हम लोग प्लेन में, तो रो, रोड का जब डिज़ाइन होता है तो इस टाइप से थोड़ा सा उठा हुआ दोनों साइड गड्ढा रहता है और बीच में थोड़ा सा उठा हुआ इस टाइप से रहता है। तो इस कंडीशन में हम लोग Summit curves provide करते हैं। जो जनरली हाईवे का डिज़ाइन होता है उसमें तो इस टाइप से रहता है, ताकि बीच में जो है वाटर का स्टोर ना हो सके, रन ऑफ वाटर का स्टोर ना हो सके, इसीलिए दोनों साइड से वाटर का रन ऑफ हो जाए। तो इस कंडीशन में Summit curves provide करता है। Sag curve जब टनल का डिज़ाइन होता है तो बीच में इस टाइप से टनल इस टाइप से होता है और इसका पूरा सर्कल टाइप से डिज़ाइन करते हैं और बीच में रोड जो है इसका रन ऑफ करने के लिए यूज करते हैं। तो जनरली जो curve होता है उसका कुछ इम्पोर्टेंट टर्म्स हम लोग देख लेते हैं। Generally the recommended rate of change of grade is zero point one percent thirty metre at summit curve. जब Summit curve हम लोग प्रोवाइड करते हैं तो ग्रेडियंट जो है ग्रेड वो जीरो पॉइंट वन परसेंट देते हैं थर्टी मीटर पर, और Sag curves के लिए zero point zero five percent देते हैं पर थर्टी मीटर पे। तो zero point one percent means क्या हुआ, वन इन एन। तो वन इन एन, एक मीटर में हम लोग एक सौ ग्रेडियंट प्रोवाइड करते हैं। Vertical curve is designed on the basis of sight distance. और vertical curve जो डिजाइन किया जाता है वो किसके बेसिस पे किया जाता है, साइट डिस्टेंस के अकॉर्डिंग किया जाता है। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया कि Different types of curve क्या होता है, Summit curve क्या होता है, कहाँ पर कौन सा curve provide किया जाता है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, फिर नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय।